आज मैंने बनाई है आलू की सब्ज़ी, लहसुन और हींग वाली फ्राई सब्ज़ी, जो खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। पराठों के साथ खाएँ या इसको पूड़ी के साथ खाएँ, खाने में मज़ा आ जाएगा। इसको बनाने के लिए सबसे पहले मैंने लहसुन की बड़ी बड़ी कलियाँ ले ली हैं, तीन चार। उसमें डालेंगे आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर और डालेंगे थोड़ी सी हींग। अब इसको कूट लेंगे लहसुन को हींग के साथ, एक पेस्ट बना लें इसका। लहसुन हमारा अच्छी तरह कुट चुका है, पेस्ट बन गया है। यहाँ मैंने आलू लिए हैं, इनको आलू को छील लिया है। इसके हम छोटे छोटे टुकड़े कर लेंगे। सारे आलू के छोटे छोटे टुकड़े कर लें। आलू के मैंने ज़्यादा बड़े टुकड़े नहीं किए, बिल्कुल छोटे छोटे टुकड़े हैं। ऐसे हम सारे आलू को काट लेंगे। आलू हमारे सारे कट चुके हैं। अब कुकर में डालेंगे एक बड़ा चम्मच तेल का, तेल को गर्म कर लें। उसके बाद डालेंगे एक चम्मच जीरा, जीरे को भून लेंगे। उसके बाद डाल देंगे लहसुन का पेस्ट। इसको भी मसाले में तेल में डालकर अच्छी तरह भून लें। इसको लगातार हिलाते रहें जिससे मसाला जले नहीं, क्योंकि इसमें हमने प्याज नहीं डाली है। लहसुन हमारा भुन चुका है, इसमें पानी डाल देंगे साथ साथ जिससे मसाले जले नहीं। अब इनको अच्छी तरह मिक्स कर लें। मसाले को हमें जब तक पकाना है जब तक कि इसमें मसाला तेल ना छोड़ दे। मसाले को चलाते रहें। मसाले ने तेल छोड़ दिया है। अब इसमें डालेंगे आलू, सारे आलू को डाल देंगे। नमक डालेंगे अब स्वाद के अनुसार। आलू को अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे जिससे सारे मसाले आलू के साथ लग जाएं। आलू हमारे अच्छी तरह मिक्स हो चुके हैं। अब इसमें मैंने डालूंगी आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। इससे सब्जी में कलर अच्छा आएगा और टेस्ट भी अच्छा आएगा। एक बार आलू को फिर दोबारा मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे मैंने दो बड़ी प्याज लिए हैं, इनको मैंने बड़े बड़े टुकड़ों में काट लिया है। ये भी बहुत टेस्टी लगती हैं प्याज। एक बार मिक्स कर लें। अब कुकर का ढक्कन लगा लें।
और एक सीटी आने तक पका लें। एक सीटी में ही हमारे आलू पक जाएँगे, गल जाएँगे आलू। लो फ्लेम पे पकाना है हमें। अब कुकर की गैस निकाल दें। कुकर का ढक्कन खोल लें। अब इसमें डालेंगे आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर। अब इसको अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे आलूओं के साथ। सब्ज़ी हमारी अच्छी तरह मिक्स हो चुकी है और सब्ज़ी बनकर भी तैयार है। एक बार आप ज़रूर बना के देखें, बहुत टेस्टी सब्ज़ी बनी है। पूड़ी के साथ खाएँ या पराठों के साथ, बहुत टेस्टी लगती है सब्ज़ी।